कोई दो नंबर है उसको अगर 17 से डिवाइट करते हैं तो पहला नमबर क्या देता है 13 remainder देता है दूसरा क्या देता है 11 remainder देता है अब क्या कह रहा है कि उन दोनों values को अगर add कर दिया जाए तो हम और 17 से divide करें तो अब remainder क्या मिलेगा ठीक है तो first value मालीजी हमने find out करना चाहते है कि first value क्या है कौन सी होगी जो 17 से divide करने पर 13 remainder दे तो 17 x plus 13 first value होगी जो 17 से divide करने पर 13 remainder देगी उसी तरीके से जो second value होगी वो क्या होगी 17 y plus 11 ठीक है आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इसको अगर हम 17 से divide कर रहे हैं 17 से divide करने तो यह term तो completely divide होता है यह 13 ही हमें remainder देता है इस case में 13 देगा उसी तरीके से यहाँ पर हम 17 से divide करें तो यह term तो पूरा completely divide हो जाएगा यह 11 वाला term ही सिर्फ remainder देगा और यहाँ पर 17 से divide करने पर 11 ही remainder आएगा हमारा ठीक है यह चीज़ confirm होगी अब हमसे क्या कह रहा है कि इन दोनों value को जब हम add कर देते हैं दोनों value को अगर हम add करते हैं तो हमें क्या और फिर 17 से divide करते हैं तो हमे 17x plus 13 plus 17y plus 11 इनको अब क्या करना है हमें 17 से divide करके remainder रता आना है तो यहाँ पे अगर हम 17 17 common ले ले हैं 17 तो x और y वाला term तो यहां bracket में आ जाएगा प्लस जो term बचेगा वो बचेगा 13 और 11 वो होता है कितना 24 और अब इसको हमें divide करना है 17 से तो आप यह देख पाएंगे कि जो xy वाला term है उसके आगे तो coefficient क्या है हमारा 17 है it means यह term तो completely divide हो जाएगा 17 से जो value remainder देखने वाली है वो क्या है यह 24 जो value है वो remainder देने वाली है त 24 को अगर हम 17 से divide करते हैं तो कितने time जाता है one time जाता है और यह जो value निकल के आती है वो क्या निकल के आती है 7 जो है हमारा remainder बचता है क्या बचता है 7 जो है हमारा remainder बचता है तो इस question का जो सही answer है वो है answer third 7